जिज्ञासु मित्रों, बहुत बहुत अभिनंदन है, स्वागत है आप सभी का Divya Srijan में। प्रत्येक दिवस की भांति आज फिर हम यहाँ पर यह लाइव चर-, चर्चा का कार्यक्रम शुरू कर रहे हैं और आज का जो विषय है समसामयिक सामाजिक विषय है, एक कंटेम्प्रेरी इश्यू है ये, और इसे हम सामाजिक इश्यू भी समझ सकते हैं, सोशल इश्यू भी समझ सकते हैं। विषय क्या है कि पुराणों की कथा का दुरुपयोग, पुराणों की कथा का उद्देश्य क्या है। तो अब हम इन विषयों को आज हम समझने का प्रयास करेंगे। सर्वप्रथम ये जान ले कि पुराणों की कथा, पुराणों में कथाएं मिलती हैं, लेकिन क्या पुराणों में सिर्फ और सिर्फ कथाएं मिलती हैं? इन पुराणों के आधार पर हमारे देश में, हमारे समाज में बड़े-बड़े कथा मंचों का निर्माण होता है और कथाओं का आयोजन होता है। जैसे कि श्री राम कथा का आयोजन, श्रीमद् भागवत कथा का आयोजन, शिव पुराण कथा का आयोजन विशेष रूप से होता है। इन तीन कथाओं का आयोजन आप देखेंगे, जितने भी हमारे देश में कथावाचक हैं वो आपको श्री राम कथा का वाचन करते हुए मिलेंगे। श्रीमद् भागवत महापुराण की कथा सप्त दिवसीय श्रीमद् भागवत महापुराण ज्ञान यज्ञ, इस नाम से आपको कथा का आयोजन होगा। शिव पुराण की कथा या शिव कथा या फिर कृष्ण कथा या हरि कथा, इस प्रकार से इन कथाओं की चर्चा होती है। हमारे देश में कथाओं का आयोजन होता है, बहुत बड़े लेवल पर कथाओं के कार्यक्रम का आयोजन होता है। कई जगहों पर बहुत बड़े बजट के कार्यक्रम, 50 लाख, एक करोड़, एक करोड़, 2 करोड़ के बजट के कार्यक्रम भी होते हैं। श्रीमद् भागवत कथा हो गई, राम कथा हो गई, शिव कथा हो गई, हरि कथा हो गई, कृष्ण कथा हो गई। श्रीमद् देवी भागवत कथा भी होती है, देवी भागवत महापुराण के आधार पर। तो इस प्रकार से कथाओं का आयोजन होता है और हम कथाएं सुनते हैं।
श्री रामचंद्र जी का जन्म कैसे हुआ, श्री रामचंद्र जी ने कौन सी लीला की, श्री रामचंद्र जी को वनवास कैसे मिला, उनका विवाह कैसे हुआ। और कथा करते करते हम बहुत सारे कथाओं में आप जाएंगे तो राम जन्म उत्सव है, कृष्ण जन्म उत्सव है, श्री राम विवाह उत्सव है, सीता स्वयंवर उत्सव है, और फिर अनेकों भक्तों के प्रसंग चलते हैं और हम उन कथाओं का श्रवण करते हैं। लेकिन कथा सुनने का उद्देश्य क्या होना चाहिए, पहले तो हमें यह भी समझना चाहिए, और कथाएं क्यों लिखी गईं यह भी हमें समझना चाहिए। दुर्भाग्यपूर्ण क्या है? दुर्भाग्यपूर्ण यह है कि कथाओं को आप ज्ञान समझ लेते हैं और कई बार कथाओं से कथाएं निकल जाती हैं, कथाओं से कथाएं निकल जाती हैं और उन कथाओं को आप ज्ञान का विषय समझ लेते हैं। सबसे बड़ी समस्या यह है, कथाओं को आप ज्ञान का विषय समझ लेते हैं। किसी महानुभाव ने पूछा कि शूर्पणखा तो भगवान राम से विवाह करने आई थी, शूर्पणखा तो भगवान राम से विवाह करने आई थी और श्री रामचंद्र जी ने विवाह तो किया ही नहीं, लक्ष्मण जी ने भी शूर्पणखा से विवाह नहीं किया, तो फिर शूर्पणखा ने किससे विवाह किया होगा? अब उसका यह प्रश्न है कि शूर्पणखा ने किससे विवाह किया होगा। अब वो उसमें घुसेगा और घुसकर जब उसे उत्तर मिलेगा तो बताएगा दुनिया को कि मैंने कुछ नया ज्ञान प्राप्त कर लिया। तो कुछ लोग कुछ अलग ढंग से कुछ बातें प्रस्तुत करेंगे, कुछ बातें प्रस्तुत करेंगे। जो शिव कथा वाले हैं, शिव की उपासना करने वाले हैं, वो कथा सुनाएंगे कि भगवान शिव के वाम भाग से भगवान विष्णु का जन्म हुआ और भगवान विष्णु के नाभि से ब्रह्मा जी का जन्म हुआ और ब्रह्मा जी ने सृष्टि की। विष्णु कथा वाले सुनाएंगे नहीं नहीं, विष्णु जी से सीधा हुआ सब कुछ और विष्णु जी के नाभि कमल से जन्म हुआ। कई बार लोग मुझसे पूछते हैं कि सर, ये जो पुराणों की कथाएं हैं, विष्णु पुराण पढ़ो तो उसमें सब कुछ विष्णु ही विष्णु है और सब कुछ विष्णु पे निर्भर है, सारी सृष्टि उन्हीं से चल रही है और वही चला रहे हैं, उन्हीं के उन्हीं से सब हो रहा है। शिव पुराण पढ़ो तो शिव ही शिव है और शिव से विष्णु का जन्म हो रहा है और फिर विष्णु, सब कुछ उन्हीं से जन्म ले रहा है। ब्रह्म पुराण में अलग चर्चा, देवी भागवत में तो सब कुछ देवी है, वहां तो ब्रह्मा विष्णु महेश भी कुछ नहीं है, सब कुछ देवी की शक्ति है।
सब कुछ देवी की शक्ति से हो रहा है और कोई ना कृष्ण कुछ है, ना राम कुछ है, ना शिव कुछ है, ना ब्रह्मा कुछ है, ना विष्णु कुछ है, ना शंकर कुछ है। इन तीनों को तो देवी ने अपना बच्चा बना के रखा हुआ है। <coughs> तो सब कुछ देवी की शक्ति है, मां जगन माता की शक्ति है, जगदम्बा की शक्ति है, उसी की शक्ति से चल रहा है। फिर किसी और पुराण में हमें पुराणों की कथा जब हम पढ़ते हैं तो हमें बहुत संशय होता है और फिर कई कथाओं का कोई कंक्लूजन नहीं मिलता है, कोई एंड नहीं मिलता है, क्योंकि अगर जहां तहां घूमोगे, अब मान लो कोई कोई फिल्म बना है, <coughs> डायरेक्टर ने एक कहानी, एक स्क्रिप्ट राइटर ने एक कहानी लिखी है, अब वो कहानी को एक दिशा में लेके जा रहा है। श्री रामचंद्र जी की कहानी चल रही है, भगवान राम का जन्म हो रहा है, किस लिए हो रहा है? धर्म की स्थापना। तो कुश का विवाह कैसे हुआ? शूर्पणखा से विवाह राम जी ने किया नहीं, लक्ष्मण ने भी नहीं किया, तो शूर्पणखा का विवाह कैसे हुआ होगा? फिर किससे उसका विवाह हुआ? चलिए कुछ उत्तर हमें प्राप्त होते हैं। लेकिन जब आधारहीन चिंतन होता है तो हम इन कथाओं को ज्ञान समझ लेते हैं। समस्या ये है कि हम इन कथाओं को ज्ञान समझ लेते हैं, हमें कुछ पता चल गया तो हमें बहुत बड़ा ज्ञान हो गया। जैसे कोई नई बात, हमें नई कथा कोई हमारे सामने आ गई <coughs> तो हमें बहुत बड़ा जैसे ज्ञान हो गया। हम कहते हैं sanatandharma, कभी इस सनातन शब्द पर भी हमें चिंतन मनन करना चाहिए कि वास्तव में सनातन का अर्थ क्या है।
तो सनातन का अर्थ क्या है? हम थोड़ा सा विचार करें sanatandharma पर, sanatandharma के विषय पर, तो हमें बहुत कुछ बातें समझ में आएंगी। लेकिन जब आप जब आप कथा कहानियों को ज्ञान का विषय समझ लेते हैं, कथा कहानी सुनाने का उद्देश्य कुछ और है, उसका उद्देश्य स्मृति का ज्ञान अर्थात इतिहास का ज्ञान। हमारे पुराणों में कुछ कथाएं ऐतिहासिक हैं, कुछ कथाएं जो हैं सांकेतिक हैं, कुछ कथाएं एलोगेरिकल वे में रखी, जैसे जैसे कि आप भागवत महापुराण पढ़ेंगे तो बहुत सारी कथाएं हैं जो आपको सांकेतिक भाषा में उनको समझाया गया है। <coughs> सांकेतिक भाषा में उनकी प्रस्तुति की गई है। बहुत सारी कथाएं ऐसी हैं भागवत महापुराण में जो सांकेतिक भाषा में उसकी प्रस्तुति की गई है। कुछ स्टोरीज एलेगोरिकल मतलब रहस्यमयी, कुछ दूसरी बात की ओर इशारा किया गया है। जैसे भागवत महापुराण में अनभिज्ञ की कथा आती है, वो पूरी तरह से कुछ दूसरी बात को समझाने के लिए है। वैसी कोई घटना घटी नहीं है, लेकिन वो समझाने के लिए है कि अनभिज्ञ और उसके मित्र होते हैं और वो किसी नगर में जाते हैं। उस नगर में दस द्वार होते हैं, नौ द्वार होते हैं। उस नगर की जो मालकिन होती है, नगर में जिसका शासन होता है, वो एक राजकुमारी होती है। तो इस तरह से कुछ एलेगोरिकल वे में चीजों को समझाने के लिए कथाओं को बनाया गया है, कथाओं को प्रस्तुत किया गया है। देवर्षि नारद प्राचीन बर्हिष, राजा प्राचीन बर्हिष को कुछ कथाएं सुनाते हैं। <clears throat> उनमें से एक कथा यह भी है। <clears throat> तो इसी प्रकार से अनेकों कथाओं का वर्णन है। कुछ कथाएं ऐतिहासिक है, कुछ कथाएं सूक्ष्म लोक की हैं, दैवलोक की हैं। इस प्रकार से अलग-अलग पक्षों को ना समझने के कारण हम कथाओं को ज्ञान का विषय समझ लेते हैं। शायद हम कथा जानेंगे तो हम पूरा पूरा हम ज्यादा बड़े ज्ञानी हैं।
यह दुर्भाग्यपूर्ण है। और इस चक्कर में क्या होता है कि लोग कथाओं तक सीमित हो जाते हैं और कथावाचकों, जो कथावाचक है वो क्या करते हैं, पुराणों के साथ एक अन्याय करते हैं। क्या अन्याय? कि हमारे पुराणों में सिर्फ कथाओं का वर्णन नहीं है, पुराणों में दार्शनिक बातें भी हैं। शिव महापुराण पढ़ेंगे तो सांख्य योग की चर्चा आपको मिल जाएगी। सांख्य के 25 तत्वों की चर्चा शिव महापुराण में दी हुई है। वैसे तो संपूर्ण कपिल व्याख्यान, भगवान कपिल का जन्म और उनके द्वारा सांख्य मत का प्रतिपादन, ये भागवत महापुराण में भी दिया गया है। और दूसरी कई ज्ञानवर्धक कथाएं और दार्शनिक बातें हैं। शिव पूजा में काम्य कर्म का क्या सिद्धांत है, शिव महापुराण में बताया गया है। शिव महापुराण में गुरु की पहचान क्या है, शिव तत्व का ज्ञान क्या है, सोहंग पद क्या है, देवी के द्वारा, देवी पार्वती जी के द्वारा साधना की क्रियाओं को बताया गया है उमा संहिता में, शिव महापुराण में। इसी प्रकार से भागवत महापुराण में भी बहुत तरह के वैज्ञानिक बातें हैं, बहुत तरह की दार्शनिक बातें हैं और बहुत तरह की गूढ़ रहस्य वाली बातें हैं। लेकिन समस्या ये है कि जब कोई कथावाचक कथा सुनाता है तो वो बस कथा ही सुनाता है। बहुत सारी जो ज्ञान की बातें हैं, जैसे अब मान लीजिए श्रीमद् भागवत महापुराण में चतुष्पदी भागवत का ज्ञान, अर्थात चतुष्पाद का ज्ञान। चतुष्पाद क्या है? अब कितने कथावाचक हैं जो चतुष्पाद की व्याख्या करते हैं अपनी कथा में? चतुष्पदी भागवत का ज्ञान, चतुष्पदी भागवत का ज्ञान श्रीमद् भागवत महापुराण में इसका, इसके ऊपर बहुत सारी बातें लिखी हैं। लेकिन चतुष्पदी भागवत है क्या? चतुष्पाद है क्या? क्या कोई कथावाचक भागवत कथा सुनाते सुनाते चतुष्पाद की व्याख्या करता है? नहीं करता। शायद कोई हो, मुझे नहीं पता। मेरी नजर में तो आज तक कोई ऐसी भागवत कथावाचक नहीं मिला या वाचिका नहीं मिली जो चतुष्पाद की व्याख्या करे उपनिषद के आधार पर। उपनिषदों में चतुष्पाद का वर्णन हमें मिलता है मांडुक्य उपनिषद में। तो चतुष्पाद का वर्णन करे ऐसा कोई मिलता नहीं है। चतुष्पाद का ज्ञान होने से ही आत्मज्ञान संभव है, ब्रह्म ज्ञान संभव है।
तो समस्या यहां पर है कि कथाओं और पुराणों के साथ अन्याय होता है। क्या अन्याय होता है कि पुराणों से हम कथाएं तो लेते हैं, लेकिन जो दार्शनिक विषय है, जो आत्मज्ञान का विषय है, त्रिविध दीक्षा नामक एक अध्याय है शिव महापुराण में, उसमें बहुत सुंदर दीक्षा के महत्व को समझाया गया है और तीन प्रकार की दीक्षा का के बारे में बताया गया है। लेकिन अब कौन से कथावाचक हैं जो शिव कथा करते हुए शिव कथा करते हुए ये बताएं, शिव कथा करते हुए ये समझाएं कि वो त्रिविध दीक्षा को समझा रहे हैं। तीन प्रकार से दीक्षा कैसे दी जाती है, दृष्टि दीक्षा क्या होती है, मंत्र दीक्षा क्या होती है, स्पर्श दीक्षा क्या होती है, तीन प्रकार की दीक्षा होती है। तो मैं यहां पर चर्चा कथावाचक की कर रहा हूं, जो कथाएं वाचते हैं उनकी कर रहा हूं, जो कथावाचक वाचना करते हैं उनकी बात मैं कर रहा हूं। मैं कोई शंकराचार्य के पीठ पर आसीन की बात नहीं कर रहा। मैं चतुष्पाद का संपूर्ण चर्चा एक बार नहीं कई बार इस चैनल पर हो चुका है कि चतुष्पाद क्या है, कई बार इस चैनल पर उसकी चर्चा की गई है। तो समस्या यह है कि पुराणों की कथा जब वाची जाती है तो कथाओं के साथ अन्याय होता है। चुनी हुई कुछ चुनी हुई बातें, मोटी मोटी बातें जिसमें नाचना गाना हो जाए। एक जगह मैं कथा सुन रहा था, वहां कथा कैसे चल रही थी कि कथावाचक ने दस मिनट बोला और दस मिनट बाद जो है उन्होंने गाना शुरू कर दिया। पहले खुद गाना शुरू किया, उसके बाद उनकी मंडली चालू हो गई और मंडली गाने लगी गाने लगी और गाते गाते लोगों को नचाने लगी। आधा घंटा बीत गया, वो गाने बजाने में आधा घंटा बीत गया। आधा घंटा बीतने के बाद <coughs> कथावाचक जी ने फिर माइक पकड़ा, कथा सुनानी शुरू की। फिर 10-15 मिनट बोला होगा और 10-15 मिनट बोलने के बाद फिर से गाना लगा दिया उन्होंने। और फिर गाना शुरू हुआ, 15-20 मिनट तक गायकी ही चलती रही, लोग नाचते रहे गाते रहे और ऐसे ही करते करते तीन घंटे खत्म हो गए, तीन घंटे समाप्त हो गए। अगले दिन फिर बैठे, फिर उसी तरह से कथा चालू, थोड़ा सा कुछ बोला, फिर गाना शुरू, नाचना शुरू। और आजकल तो ऐसे ऐसे कथावाचक हैं, बहुत टैलेंटेड, थोड़ा बोलते हैं, गाते हैं और खुद भी नाचना शुरू कर देते हैं।
उत्तर मिलेगा, मीराबाई भी नाचती थी, चैतन्य महाप्रभु भी नाचते थे। अरे भाई, किसका नाम ले रहे हो? मीराबाई का नाम ले रहे हो? कभी मीराबाई की वाणी पढ़ी है क्या? कभी मीराबाई की वाणी पढ़ी है? मीराबाई की वाणी में कितना गूढ़ रहस्य छुपा हुआ है, क्या उसको कभी समझने का प्रयास किया है? क्या मीराबाई की वाणी में कितना गूढ़ रहस्य छुपा है, क्या उसे कभी समझने का प्रयास किया है कि बस इतना देखा है कि अरे मीराबाई नाचती थी तो भागवत करते हुए हम भी नाचेंगे मंच के ऊपर और पब्लिक को नचाएंगे। तो मीराबाई ने तो बहुत सारे गूढ़ रहस्य भी प्रकट किए हैं, अध्यात्म के बहुत गूढ़ रहस्य, नाद के बारे में बताया है। ऊंची नीची राह लपटीली मोह से चढ़ियो न जाए, पिया दूर बसे मारो झीणो सुरत झकोला खाए। पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, वस्तु अमोलक दई मेरे सतगुरु कृपा कर अपनायो। राम रतन धन पायो, गली तो चारों बंद हुई, मैं पिया से मिलन कैसे जाऊं। ये गली कौन सी चार गलियां बंद हो गई। सतगुरु मिलिया संशय छूटा, घट होया प्रकाशी, मोह और माया दोनों नासे, गावे मीरा दासी। तो अब ये मीराबाई की, मीराबाई से तुलना कर लेना तुरंत, कितना मीराबाई नाचती थी गाती थी तो हम भी नाच रहे गा रहे। अरे मीराबाई के उपदेश भी तो सुनो कि उन्होंने अपनी वाणी में कितने अध्यात्म के कितने गूढ़ रहस्यों को प्रकट किया। संत नामदेव गाते थे, संत नामदेव गाते थे बजाते थे, लेकिन नामदेव की वाणी तो सुनो कि उन्होंने अपने वाणी में कितने गूढ़ रहस्य को प्रकट किया, गूढ़ रहस्यों को प्रकट किया। नाद समाई लो रे सतगुरु भेंट ले देवा, ठीक है, जब देखा तऊ गावा तऊ जिन धीरज पावा। तो मैंने देखा है, मैंने जाना है, तब मैं गा रहा हूं, ऐसे ही नहीं गा रहा हूं मैं। तो इस तरह से नामदेव की वाणी में, मीराबाई की वाणी में, संतों की वाणी में अध्यात्म के गूढ़ रहस्यों का उपदेश है। और आप कथा कहानी सुना रहे हो, आप तो गूढ़ता से और दार्शनिक विषयों से बहुत दूर हो। आप तो बस कहानी जोड़ रहे हो, उसमें भी कथाएं बदल देते हो, कोई नया कथाएं बदल दोगे और कुछ और ले आओगे उसमें, कोई नई बात जोड़ दोगे उसमें। और जो लोग हैं उनको लगता है कि हम कथाओं को जान गए तो हम ज्ञानी हो गए। एक महाशय मिले, उन्होंने कहा कि रावण के तो दस सिर थे।
उन्होंने प्रश्न किया, किसी राम कथा वाचक से प्रश्न किया कि रावण के तो दस सिर थे, एक सिर तो चलिए बीच में धड़ के साथ हो गया एक सिर, ये धड़ के साथ एक सिर हो गया, तो महाराज ये बताइए कि पांच सिर किस ओर थे और चार सिर किस ओर थे? क्योंकि नौ सिर ही तो बचे ना, एक सिर तो हो गया बीच में धड़ के साथ, तो दाहिनी ओर पांच सिर थे कि दाहिनी ओर चार सिर थे? क्योंकि अब एक तो ये हो गया तो एक तरफ चार होंगे और एक तरफ पांच होंगे, तब नौ होगा और एक मिला के दस हो जाएगा। तो पांच सिर किस तरफ थे, चार सिर किस तरफ थे? लोगों के लिए ज्ञान का विषय क्या है? क्या ये कथाएं ही ज्ञान का विषय है? क्या यह कथाएं ही ज्ञान का विषय है? अब रामायण है, कई रामायण लिखे गए हैं, अगर आप सारे रामायण पढ़ोगे तो कथाओं में थोड़ा थोड़ा अंतर मिल जाएगा। किसी में कथा कुछ अलग ढंग से पाई जाएगी, किसी में कथा कुछ अलग ढंग से पाई जाएगी। तो कथाएं जो हैं, पुराणों की कथाएं कई प्रकार से हमें प्राप्त होती हैं। कई पुराणों में एक जैसी ही कथा है, देवी भागवत महापुराण, शिव पुराण, विष्णु पुराण, भा <coughs> भागवत महापुराण, श्रीमद् भागवत महापुराण, इन सब में कई कथाएं हैं जो एक जैसी हैं, लेकिन थोड़ा थोड़ा डिफरेंस आपको मिलेगा, अलग अलग ढंग से लिखा हुआ है। उसी कथा को शिव महापुराण में अलग ढंग से लिखा है, उसी कथा को विष्णु महापुराण में अलग ढंग से लिखा है, उसी कथा को देवी भागवत महापुराण में अलग ढंग से लिखा है, <clears throat> उसी कथा को श्रीमद् भागवत महापुराण में थोड़ा अलग ढंग से लिखा गया है। अब आप कौन सी कथा को सही मानोगे और कौन सी कथा को गलत मानोगे? सबसे पहली बात यह समझ लीजिए कि कथा सुनाने का उद्देश्य कथा नहीं है, लेकिन हम कथाओं को पकड़ लेते हैं और कथाओं को, कथा हमने जान ली तो हमें शायद ज्यादा ज्ञान हो गया, शायद हमारा ज्ञान बढ़ गया, नॉलेज बढ़ गया, क्योंकि हमने ज्यादा कथा जान ली। हमने जान लिया कि शूर्पणखा ने राम जी से विवाह नहीं किया तो फिर कहां किया होगा। अब रावण के मरने के बाद लंका का राजन को, राजा कौन हुआ? विभीषण हुए। मंदोदरी का क्या हुआ? मंदोदरी ने पुनर्विवाह किया विभीषण से, यह भी एक कथा है। अब अब यह है कि कथाओं से कथाएं निकल जाती हैं। त्रिजटा कौन थी? त्रिजटा के पिता का नाम क्या था? अब जटायु का जन्म कैसे हुआ? जटायु के माता पिता का नाम क्या था?
अब दो वानर आते हैं नल नील, जिन्होंने समुद्र पे सेतु बांधा। उनके माता पिता का नाम क्या था, उनकी पत्नी का नाम क्या था, उनके बच्चों का नाम क्या था, पता होना चाहिए ये भी। अंगद का विवाह किससे हुआ? बाली की मृत्यु के बाद बाली ने अपने पुत्र अंगद से कहा तुम श्री रामचंद्र जी की शरण में चले जाओ। तो अंगद जी का विवाह किससे हुआ? बाद में वो किष्किंधा के राजा बने। अंगद का विवाह किससे हुआ? तो अभी तो बहुत सारे कथाओं में तो बहुत सारे ऐसी चीजें हैं जो आपको राम कथा में पता ही नहीं होगा। बहुत सारे ऐसे विषय होंगे कि ऐसे तो बहुत सारी चीजें हैं। अब राक्षस थे सुबाहु, मारीची, ताड़का, अब उनकी भी कुछ ना कुछ कहानी रही होगी। एक भक्त हुए सुतीक्ष्ण, सुतीक्ष्ण की माता का नाम क्या था राम कथा में? उनके माता पिता तो रहे होंगे ना, उनके माता पिता का विवाह कैसे हुआ था, किसने विवाह करवाया था? कोई अंत है क्या इन सब बातों का? क्या इन सब बातों का कोई अंत है क्या? तो कथाएं जो हैं, सत्य पूछिए, कथा लिखने का या कथा सुनाने का उद्देश्य होता है। महापुरुषों ने कथा के माध्यम से बहुत कुछ समझाने का प्रयास किया, लेकिन हमने कथाओं का ही विस्तार कर दिया और कथाओं तक ही सीमित रह गए। और दुर्भाग्यपूर्ण यह है कि हम कथाओं से प्रभावित होते रहते हैं, हम कथाओं से ही प्रभावित होते रहते हैं, हम कथाओं को ही sanatandharma समझ लेते हैं और कथाओं का आधार लेकर sanatandharma को नीचा दिखाने का प्रयास किया जाता है। क्यों? क्योंकि नीचा दिखाने वाले sanatandharma के शत्रु ये भली भांति जानते हैं कि इन हिंदुओं को तो अपने शास्त्रों का ज्ञान है ही नहीं, तो हम कथाओं में फेरबदल कर देंगे और कुछ भी कर कर हम इनको मूर्ख बना लेंगे बड़ी आसानी से, और ये प्रभावित हो जाएंगे। क्यों प्रभावित हो जाएंगे? क्योंकि इनको तो अपने मूल शास्त्रों का कोई ज्ञान तो है नहीं, इन्होंने बस कहानियां पढ़ी हैं और कहानियों के बेस पर अपने धर्म को परिभाषित करते हैं। कहानियों के आधार पर कृष्ण जी ने कितने विवाह किए, अच्छा इतने विवाह कर लिए फिर तो वो गलत हो गए।
अब राधा जी थी कि नहीं थी? श्रीमद् भागवत महापुराण में तो राधा जी का वर्णन नहीं है। हाँ, एक विशेष गोपी इतना लिखा हुआ है कि श्री कृष्ण के साथ एक विशेष गोपी थी। गर्ग संहिता नामक एक ग्रंथ जिसमें राधा जी का वर्णन मिलता है। कभी हम इस पर अलग से चर्चा करेंगे इस विषय पर, राधा जी के विषय पर। लेकिन आज हम ये विचार करने के लिए बैठे हैं या चर्चा कर रहे हैं कि क्या हम अपने sanatandharma को परिभाषित कथाओं के आधार पर करेंगे? प्रश्न ये है। इसलिए मैं कहता हूं श्री राम का चरित्र कैसा, सिर्फ रामायण से मत ले लो, कहानियों से मत ले लो, कभी योग वासिष्ठ महारामायण का भी तो हम थोड़ा जानेंगे तो राम जी का चरित्र और स्पष्ट होता है। कथाओं में मिलावट भी आसान है, इसलिए वाल्मीकि रामायण में उत्तरकांड में कई मिलावट हुए हैं। अरे जिसने शबरी के जूठे बेर खा लिए, अब इस बात का प्रचार नहीं होता है कि भगवान राम ने शबरी के जूठे बेर खा लिए, इस बात का प्रचार नहीं होता। प्रचार किस बात का होता है कि शंभूक का वध कर दिया था। अब गोस्वामी तुलसीदास जी लिखते हैं कि लव कुश का जन्म अयोध्या में हुआ। गोस्वामी तुलसीदास जी रामचरितमानस के, अब कुछ लोग कहेंगे अरे नहीं रामचरितमानस तो बस ऐसे ही ग्रंथ है, झूठ मूठ का लिख दिया गया, पढ़े हो कभी? प्रकृति के सूक्ष्म रहस्यों को जितनी स्पष्टवादिता के साथ तुलसीदास जी ने समझाने का प्रयास किया है, दूसरा कौन समझा रहा है? विधि प्रपंच गुण अवगुण साना, ये संसार गुण और अवगुणों से सना हुआ है। जो फिलॉसफी दी है, जो दार्शनिक विचार दिए हैं गोस्वामी तुलसीदास जी ने, तुलसीदास जी कह रहे हैं कथा सुनाना कोई कथा उद्देश्य नहीं है, इसलिए रामचरितमानस में कथा का अंग बहुत कम मिलता है, दार्शनिक बातें ज्यादा मिलती हैं रामचरितमानस में। ये कलयुग में धर्म की स्थिति कैसी है इसका सुंदर वर्णन मिलता है। साधुओं की हालत कैसी है उत्तरकांड में सुंदर वर्णन मिलता है। मार्ग सोई जाके जो भावा, पंडित सोई जो गाल बजावा, मिथ्यारंभ दमरत जोई, ताकेहु संत कहे सब कोई। इस तरह की कई बातें मिलती हैं रामचरितमानस में।
तो कलयुग में धर्म की स्थिति क्या है, साधुओं की स्थिति क्या है? हाँ, कड़वे वचन है, तुलसीदास जी ने बहुत कटु वचन का प्रयोग किया है, लेकिन एक बात गोस्वामी तुलसीदास जी ने लिखी है कि कथा सुनने का उद्देश्य क्या है। उत्तरकांड में गोस्वामी तुलसीदास जी लिखते हैं कि नित हरि कथा होत जह भाई, कहीं सुनही तहां तुम जाई, सुनही मिटत सकल संदेहा, रामचरण हो ही अति नेहा। कि कथा वो है जिसको सुनने से हमारे सारे संदेह दूर हो जाए। कथा वो है जिसको सुनने से हमारे डाउट्स धर्म के प्रति, ज्ञान के प्रति, जीवन के प्रति, लाइफ। कथा एक लाइफ कोचिंग सेशन है। कथा वास्तव में एक लाइफ कोचिंग सेशन है। वो जीवन के प्रति जो संदेह है वो संदेह दूर हो जाए तो कथा सुनने का लाभ है। अगर संदेह दूर नहीं होता तो कथा सुनने का कोई लाभ नहीं। तो कथाओं में कथाएं जुड़ती जाएंगी। अभी आप अलग-अलग तीर्थ स्थानों पर जाओ तो अलग-अलग कहानियां सुनने को मिलेंगी। काशी विश्वनाथ के जी के बारे में ऐसे ही अनर्गल कथाएं प्रचार में थी, अनर्गल व्यर्थ की बातें प्रचार में थी। वैसे ही कई बार मैं ऐसे तीर्थ स्थानों पे घूमता हूं तो वहां पर कोई ना कोई ऐसे पंडित जी मिल जाएंगे, कोई ना कोई ऐसे व्यक्ति मिल जाएंगे, बड़ा अजीबो गरीब सी कहानी सुना देंगे। यहां ऐसे ये हो गया था, वहां ऐसे ये हो गया था। मैंने कहा कि ये पुराणों में तो ऐसी कथा सुनने को नहीं मिलती। नहीं, अब सब कुछ पुराणों में थोड़ी ना लिखा होता है। उनका उत्तर होगा कि सब कुछ पुराणों में नहीं लिखा होता, कुछ कथाएं हम भी बना लेते हैं। तो हमें विचार करना चाहिए कि हम कथाओं से क्या प्रेरणा ले रहे हैं, हम राम के चरित्र से, कृष्ण के चरित्र से क्या प्रेरणा ले रहे हैं, क्या बातें हमें समझ में आ रही हैं। हमें थोड़ा सा विचार करना चाहिए। आंखें बंद कर कर कुछ एक्सेप्ट नहीं कर लेना चाहिए। तो जब तक हम विचार नहीं करेंगे तब तक हम इसी प्रकार से एक अंधी दौड़ और हम कहानी, कथा कहानियों को ही धर्म मान के बैठ जाएंगे, कथा कहानियों को ही हम ज्ञान का विषय मानकर बैठ जाएंगे। फिर ना ज्ञान होना है, ना कुछ होना है, ना कोई बात समझ में आनी।
तो इसलिए ये सारी बातें आज विवेक से विचार करने योग्य है, क्योंकि कथाओं को लेकर कई बार अब कई दूसरे लोग हैं जो कि कथाओं की निंदा करते हैं या पुराणों की निंदा करते हैं। वो कहते हैं कि नहीं, ये पुराण, पुराणों की कथा गलत उद्देश्य, पुराणों में बहुत कुछ है, पुराणों में सिर्फ कथा कहानी है ऐसा नहीं है, पुराणों में बहुत सारी बातें हैं, दार्शनिक बातें भी हैं, तत्व ज्ञान की बातें भी हैं, साधना की बातें हैं, योग साधना की कई क्रियाओं का वर्णन है पुराणों में, प्राणायाम की विधियों का वर्णन है पुराणों की, पुराणों के अंदर मिल जाएगा आपको कि प्राणायाम कैसे करना चाहिए, योग साधना कैसे करना चाहिए। बहुत ही गूढ़ रहस्यों की बातें, लेकिन कथावाचकों को कभी भी वो सुनाते हुए आप नहीं देखेंगे। वो दार्शनिक बातें या जो समझने वाली ज्ञान की बातें हैं, उनका वर्णन कथावाचक कभी करता ही नहीं है। और आजकल तो आपके पास वीडियोस पहुंचते होंगे, आप देखते होंगे कैसे कोई नाच रहा है, गा रहा है। तो हमें विचार करना होगा कि क्या हम, अब आप कहोगे कि दूसरे लोग आपके धर्म का मजाक उड़ा देते, क्यों नहीं उड़ाएंगे? आपने खुद ही अपनी कमजोरी बना के रखी हुई है। आप जानना ही नहीं चाहते हैं कि श्रुतियां क्या कहती हैं। आपको बस भागवत महापुराण पढ़ लेना है, आपको रामायण की कथा पढ़ लेनी है, लेकिन आपको षड दर्शन नहीं पढ़ना है। छह शास्त्र, सांख्य, योग, मीमांसा, वेदांत, न्याय, वैशेषिक, इसका अध्ययन आपको नहीं करना है। इसको समझने का कोई प्रयास आप, आप नहीं करोगे तो आपको कभी भी पुराणों की कथा भी समझ में नहीं आएगी। अब शिव महापुराण में सांख्य के 25 तत्वों का पूरा वर्णन मिल जाता है, शिव महापुराण में मिलता है। तो पुराणों में भी दार्शनिक बातें हैं, पुराणों में भी ज्ञानवर्धक बातें हैं, सिर्फ कथा कहानी नहीं है। लेकिन हमने अपने धर्म का आधार कथा और कहानी मानकर हम बैठ गए और उसी में कोई इधर उधर की बात हमें पता चल जाती है तो हमको लगता है कि आज तो हमें कुछ विशेष ज्ञान हो गया, आज हमें कुछ विशेष नॉलेज हो गया, विशेष ज्ञान हो गया। बताओ, कोई कथा किसी को पता चल जाए शूर्पणखा ने कहाँ विवाह किया, राम जी ने तो किया नहीं, लक्ष्मण ने किया नहीं, तो उसको लगे कि भाई मुझे तो अब तो मेरा तो ज्ञान बढ़ गया, मुझे तो कुछ विशेष ज्ञान हो गया अब रामायण के बारे में। और इसी कमजोरी का आधार लेकर sanatandharma के जो विरोधी हैं वो काम करते हैं और आपके अगेंस्ट वो काम करने में सफल हो जाते हैं।
क्योंकि हम सही से विचार नहीं करते, हम सही से इन तथ्यों को समझते नहीं हैं और नहीं समझने के कारण हम उस ट्रैप, हम ट्रैप हो जाते हैं, उस जाल में हम फंस जाते हैं बड़ी आसानी से। बड़ी आसानी से जाल में फंसा लिया जाता है sanatandharma को, और उनके लिए तुरंत ही धर्म संकट का समय आ जाएगा, घड़ी आ जाएगी, क्योंकि वो सारी चीजें कथा कहानियों पे आधारित करके ही चलना चाहते हैं। कथा का उद्देश्य क्या है वो नहीं समझना चाहते, बस कथा कहानियों को सुनकर और उस कथा कहानियों में और कथाएं जोड़ दो और कहानियां बना दो। तो कथावाचकों ने यही किया ना, अनेकों कहानियां बना दी हैं। अब किसी ने कहानी बना दी कि राम जी ने जब रामेश्वरम में भगवान राम ने जब पूजा की तो वहां रावण को पुजारी बना लिया। रावण आया, रावण को बुलाया गया और पूजा ऐसे नहीं होगी, पति पत्नी साथ में बैठेंगे तभी पूजा होगी। तो रावण ने उस समय सीता जी को भी बुलाया। किसी ने मुझसे कहा कि कंब रामायण में लिखा हुआ है, मुझे तो नहीं मिला कंब रामायण में किस अध्याय में लिखा हुआ है। कोई देश के एक बड़े नेताजी हैं, एक पार्टी के, वो राम कथा भी आजकल कर रहे हैं, उनकी भी वीडियो लोग खूब शेयर करते हैं, बड़े बड़े मॉल में, बड़े बड़े ऑडिटोरियम में उनकी राम कथा हो रही है आजकल। तो कथा कहानियां सुना सुनाकर और सिद्धांतों को ना समझना, श्रुतियों को ना समझना, सांख्य ने सृष्टि का वर्णन कैसे किया है इसको ना जानने की कोशिश करना, जब हम इस तरह से इन सब चीज़ों में उलझते हैं, फंसते हैं, तो हम अपने ही धर्म को कमजोर, बड़ी निर्दयतापूर्वक अपहरण करके ले गया था उन सीता जी को उसने जब भगवान राम रामेश्वरम में भगवान शिव की पूजा कर रहे थे तो रावण को पुजारी बनाया भगवान राम ने, और रावण ने सीता जी लाकर रखी कि भाई बैठो पूजा करवा लो। यही अपहरण होता है। तो अनेकों कथाएं हमने बना ली हैं, खुद से बना ली हैं, और फिर वो किताबों में धीरे धीरे जुड़ भी जाती हैं। अनेकों कथाएं हमने बना ली हैं, खुद से बना ली हैं, और फिर वो किताबों में जुड़ भी जाती हैं, और जुड़ने के बाद वो धर्म बन जाती हैं। यही धर्म है हमारा, यही sanatandharma है। आपने, आपको ज्ञान हो गया ना कि रावण पुजारी बनकर आया था रामेश्वरम में, बस आप तो sanatandharma के बहुत बड़े ज्ञानी बन गए।
यहां पर समस्या है। तो कथाओं को अगर आप धर्म का आधार मानते हैं, वो भी sanatandharma का, कम से कम इतना तो विचार कर लो कि सनातन शब्द का अर्थ क्या है, सनातन शब्द का, सनातन का निरुक्त क्या है, क्या अर्थ है उसका। तो हमें कोई लेना देना नहीं है, हमें तो बस कहानियों से लेना देना है कि यहां पर यह घटना घटी थी, यहां पर वो घटना घटी थी। पीछे एक, एक, एक बार मैं एक जगह पे गया, वहां पर शिव जी का मंदिर था, प्रांगण में और भी जगह खाली थी। दो तीन साल बाद दोबारा वहां जाना हुआ तो वहां पर दुर्गा जी का मंदिर बना दिया लोगों ने। मैंने कहा कि शिव मंदिर था तो इसी प्रांगण में आपने दुर्गा जी का मंदिर क्यों बना दिया? दुर्गा जी का मंदिर और अच्छे से कहीं और बना लेते। तो उन्होंने कहा कि नहीं देखिए जगह खाली थी और दुर्गा जी का मंदिर बन गया तो शिव जी का मन लगा रहेगा, दोनों पति पत्नी साथ में हैं, दुर्गा जी और शिव जी, अब शिव जी का मन लगा रहेगा भाई। अब क्या करोगे? कथा कहानियों से यही बुद्धि पैदा हुई है आपके भीतर, कथा कहानियों से यही बुद्धि पैदा हो पाई है कि दुर्गा जी का, दुर्गा जी का मंदिर इसलिए बना दिया ताकि शिव जी का मन लगा रहेगा, अकेले नहीं रहेंगे। क्योंकि हमने शिव पार्वती के संबंध को भी सांसारिक पति पत्नी के संबंध के समान ही समझा है। यह हमारी समस्या है। तो अब तो ऐसा लगता है कि अगर sanatandharma को बचाना है तो सिर्फ विदेशी षड्यंत्र से नहीं बचाना, कथावाचकों से भी बचाना है, या फिर ऐसे कथावाचकों को जन्म देना चाहिए, ऐसे कथावाचकों को सामने आना चाहिए जो सिर्फ कथा कहानियों को रटकर मंच पर ना बैठ जाएं। मुझे ऐसे ऐसे भागवत कथा मिले जो बड़े भागवत कथावाचक जो प्रसिद्ध हैं और एक भागवत करते हैं तो कम से कम पांच लाख रुपए का इनकम उनको हो जाता है सात दिन के अंदर। पांच लाख रुपए का उनको इनकम हो जाता है एक ही कथा में। अब उन्होंने कथा शुरू करनी है, श्रीमद् भागवत महात्म्य से शुरू करेंगे। महात्म्य के बाद वो ध्रुव प्रहलाद की कथाएं सुनाएंगे, समुद्र मंथन की थोड़ी कथा सुनाएंगे, कपिल व्याख्यान, राम अवतार के बारे में संक्षेप से बताएंगे और कृष्ण जन्म पर आएंगे। फिर कृष्ण जन्म, कृष्ण की जी की बाल लीला सुनाएंगे, वेणु गीत सुनाएंगे, गाएंगे बजाएंगे और फिर कथा वथा समाप्त कर कर सुदामा चरित्र सुनाकर कथा वथा समाप्त कर कर खत्म।
उनसे अगर भागवत महापुराण के विषय में कुछ और पूछ दो, उनको नहीं पता। उन्होंने कहा कि हम तो खानदानी लोग हैं, बचपन से कर रहे हैं, हमारे पिताजी, हमारे चाचा जी यही काम कर रहे थे और उन्होंने हमें नोट्स दे दिया कि बेटा ये पहले दिन सुनाना है, ये दूसरे दिन सुनाना है, ये तीसरे दिन, ये चौथे, ये पांचवें, छठे, सातवें। हमने कभी भागवत महापुराण खोल के कभी पढ़ी नहीं। हमें तो नोट्स मिल गया अपने पिताजी का, अपने चाचा जी का, ताऊ जी का, किसी का भी नोट्स मिल गया, हम उसमें से पढ़ लेते हैं। अब कथा हमें याद है, कथा वाचना वाच वाच रहे हैं हम। तो इस प्रकार की माहौल से, इस प्रकार के माहौल से ये sanatandharma गुजर रहा है। इसीलिए हिंदू समाज में सबसे बड़ी कमी क्या है कि उनको एक व्यवस्थित सिस्टमैटिक सिस्टमैटिक वे में अपने शास्त्रों का अध्ययन नहीं है। सिस्टमैटिक वे में अपने शास्त्रों का अध्ययन हिंदू समाज के लोगों को नहीं है, क्योंकि कोई व्यवस्था नहीं है, कोई विद्यालय नहीं है इसके लिए, या विद्यालयों में कोई सिस्टम नहीं है जहां पर पढ़ाया जाए, और रुचि भी नहीं है। कई लोग कह रहे हैं कि नहीं बस ये कथा कहानी चल रही ना। अब आजकल कथाओं के माध्यम से राजनीति भी चल रही है, अब आजकल कथाओं के माध्यम से राजनीति भी चले जा रही है। बड़ी बड़ी संस्थाएं बन गई हैं, उनके बड़े बड़े आश्रम हैं और अनेकों आश्रम हैं, लेकिन अगर बोध की बात करो, आत्मज्ञान की बात करो, तो कुछ भी नहीं है उनके पास। तो ऐसी परिस्थिति से यह sanatandharma गुजर रहा है, यह धर्म निकल रहा है। इसलिए आवश्यकता है कि इन सब विषयों का समाधान किया जाए, नहीं तो कथा कहानी कोई कथा सुना देगा। अब एक कथावाचक हमको मिले, एक पंडित जी मिले, पता नहीं उन्होंने कहां से पढ़ लिया। उन्होंने पढ़ लिया कि सीता जी तो रावण के नाक से पैदा हुई थी, रावण ने छींक मारी तो सीता जी का जन्म हुआ। और इन कथावाचकों में एक कंपटीशन होता है कि हम कुछ नया बनाकर सुना दें, तो लोगों को लगेगा अरे भाई ये तो नई बात बता रहे हैं। तो नई बात जब पता चलेगी तो वो फिर गौर से सुनेंगे।
फिर वो गौर से सुनेंगे। अब कोई कथावाचक, अभी पीछे कोई वीडियो किसी ने मुझे भेजा, एक कथावाचक कहते हैं कि लहसुन प्याज तो राक्षसों के मल से पैदा हुआ था। एक कथावाचक बोल रहा, अरे नहीं, धनवंतरी जी के कलश से जब अमृत छलका और अमृत जब भूमि पे गिरा, माता पृथ्वी ने जो अमृत पिया, धारण किया, उस अमृत से लहसुन और प्याज उत्पन्न हो गया। कुछ लोगों का धर्म तो लहसुन प्याज में ही अटका हुआ है, उससे बाहर ही नहीं निकल पाते वो। उनको लगता है कि ये लहसुन और प्याज ही sanatandharma है, इसको बंद कर दो तो आप सनातन सच्चे सच्चे हिंदू हो गए, आप सच्चे धार्मिक हो गए आप। कुछ लोगों का ऐसा ऐसा मानना भी है। तो इसीलिए जब इस प्रकार का, इसलिए कलयुग की वर्णन में गोस्वामी तुलसीदास जी ने यही तो की लिखा है, कलिमल ग्रसे लुप्त सब, लुप्त भय सदग्रंथ। ग्रंथ लुप्त हो जाते हैं, जो मूल शास्त्र है वो लुप्त हो जाते हैं कलयुग के प्रभाव से, सारे ग्रंथ गायब हो जाते हैं। दंभी निजमति कपट करी प्रगट कीन बहुपंथ, तुलसीदास जी लिखते हैं, कलिमल ग्रसे धर्म सब लुप्त भय सदग्रंथ, दंभी निजमति कपट करी प्रगट कीन बहुपंथ। ये कलयुग की स्थिति है कि कलिमल के इस कलयुग में जो मूल ग्रंथ हैं, जो मूल शास्त्र हैं, वो लुप्त हो गए हैं और उसका आधार लेकर दंभी निजमति कपट करी, हो सकता है कि एक दो शब्द इधर उधर हो जाए, उसके लिए क्षमा प्रार्थी हैं, लेकिन आशय समझे कि तुलसीदास जी कहना क्या चाहते हैं। गोस्वामी तुलसीदास जी कह रहे हैं, अब फिर बोलेंगे रामचरितमानस में तो ऐसे ही बातें लिख दी गई हैं। तुलसीदास जी लिखते हैं कि कलिमल ग्रसे धर्म सब लुप्त भय सदग्रंथ। जो सदग्रंथ है, जो वास्तविक हमारे ग्रंथ हैं, जो मूल शास्त्र है, वो लुप्त हो चुका है। दंभी निजमति कपट करी प्रगट कीन बहुपंथ। जो दंभी है अपने निजमति से, अपनी बुद्धि से, निजमति कपट करी कपट पूर्वक प्रगट कीन बहुपंथ, बहुत तरह के पंथ बना देंगे। क्योंकि जो सदग्रंथ है वो तो लुप्त हो चुके हैं, जो मूल शास्त्र है उस पर तो आपका, उसके ज्ञान पर तो आपका ध्यान ही नहीं है, आप उसके बारे में जानना ही नहीं चाहते हो, आप बस कथा कहानियों में उलझे रहना चाहते हो और कोई नई बात पता चल जाए, अच्छा ऐसा हुआ था, हनुमान जी ने ऐसा कर दिया था, हनुमान जी का तो एक बच्चा भी था हनुमान जी का।
नई बात पता चल गई, अरे बाप रे, हनुमान जी की संतान भी थी, हनुमान जी के बच्चे भी हुए थे, नई बात पता चल गई आपको। सीता जी रावण की छींक से उत्पन्न हो गई थी। तो अनेकों अनेकों बातें हैं, अनेकों बातें हैं, एक बात हो तो बताया जाए, अनेकों बातें हैं ऐसी जो कथाओं में जोड़ दी जाती हैं, और आप जब कथाओं के चक्कर में पड़ते हो तो बहुत भारी समस्या पैदा हो जाती है जब आप कथाओं के चक्कर में पड़ते हो। तो इसलिए हमें, ठीक है, समाधान हो जाएगा, कथाएं हमें संशयग्रस्त नहीं करेंगी। कथाओं का उद्देश्य क्या है? गोस्वामी जी लिखते हैं कि सारे संदेह दूर होने चाहिए, लेकिन आपके संदेह ही गलत हैं। आप प्रश्न करोगे कि भाई, आप प्रश्न करोगे, क्या प्रश्न करोगे कि रावण के दस सिर कैसे हुए, पांच किधर थे, चार किधर थे, शूर्पणखा का विवाह कैसे हुआ, गोवर्धन पर्वत कहां से आ गया वहां पर। तो ऐसे तो अगर आप कथाएं पढ़ेंगे तो अनेकों प्रश्न पैदा होंगे और उन प्रश्नों का उत्तर आपको ढूंढना पड़ेगा। और यही धर्म है कि आप कथाओं में जो शूर्पणखा का विवाह कहां हुआ जान जाओगे तो शायद सच्चे हिंदू बन जाओगे। गोवर्धन पर्वत कहां से आ गया जान जाओगे तो शायद सच्चे हिंदू बन जाओगे। तभी आप सच्चे धार्मिक बन पाएंगे कि नहीं। इसलिए तरह तरह की बातें, तरह तरह की कथाएं, कथाओं से कथाएं पैदा होना शुरू कर देते हैं। कथावाचक लोग उन कथाओं को भी सुनाना शुरू कर देते हैं। तो यहां पर बहुत भारी समस्या हमारे सामने आ जाती है और धर्म संकट शुरू हो जाता है। धर्म फिर संकट में आ जाएगा। जो कभी संकट में नहीं आ सकता वो भी संकट में आ जाता है। तो इसलिए हमें विवेक से विचार करना है। अब जब आप मूल शास्त्रों को पढ़ लेंगे, मूल शास्त्रों को का पढ़ना क्या है, उनकी समझ कोई आपको समझा दे, कोई गुरु, कोई आचार्य आपको बता दे कि मूल शास्त्र वास्तव में क्या समझाना चाहते हैं, और उसके प्रकाश में वेद, जो वैदिक दर्शन है, जो श्रुति दर्शन है, जो श्रुति सिद्धांत है, सूत्र है, कथाओं का अध्ययन बंद कीजिए, सूत्रों का अध्ययन शुरू कीजिए। और अगर आपको सूत्र समझ में आ गए, योग सूत्र, ब्रह्म सूत्र, सांख्य सूत्र, न्याय सूत्र, वैशेषिक सूत्र, मीमांसा सूत्र।
वो आपको अगर सही सही बातें समझ में आ रही हैं तो फिर पढ़िए कथाओं को, तो आप कथाओं में उलझेंगे नहीं, आप समझ जाएंगे कि कथाओं का उद्देश्य क्या है, कथाओं का उद्देश्य क्या है, कथा सुनने सुनाने का उद्देश्य है। ये नहीं कि कथाओं को बस बढ़ाते जाना है, लंबा करते जाना है और करने करने में कथा का भी आपने कुछ का कुछ बना दिया, आपने कथा को भी बिगाड़ के रख दिया, नई नई चीजें उसमें जोड़ दी, नई नई बातें उसमें जोड़ दी गई, जिससे कि बहुत हानि होती है। आप जोड़ोगे तो दूसरे भी जोड़ लेंगे, आप जोड़ेंगे तो दूसरे भी जोड़ लेंगे फिर। इसीलिए हमारे ऋषि मुनियों ने सूत्र लिखे, जीवन के सिद्धांत दिए, जीवन क्या है, कैसा है, जीवन का सत्य क्या है। विवेक चूड़ामणि आदि गुरु शंकराचार्य कृत विवेक चूड़ामणि, हमारा जीवन क्या है, हमारी पर्सनालिटी क्या है, what is our personality. The human personality is assembling of physical body, सूक्ष्म शरीर, स्थूल शरीर, कारण शरीर, causal body, subtle body, astral body भी जिसको कहते हैं, और फिजिकल बॉडी, इन तीनों को मिलाकर, हाँ आप इसको अंग्रेजी में समझा दीजिए, लेकिन विवेक चूड़ामणि में तो पूरा एक्सप्लेन करके लिखा गया इस विषय को कि आपकी पर्सनालिटी क्या है, व्हाट इज पर्सनालिटी डेवलपमेंट की हम बात करते हैं, स्ट्रेस मैनेजमेंट की हम बात करते हैं, लाइफ कोचिंग की हम बात करते हैं, सबकॉन्शियस माइंड की बात करते हैं। हमारे शास्त्रों के लिए यह सब बहुत पुराने शब्द हैं। कुछ लोग माइंड प्रोग्रामिंग की बात करते हैं। माइंड प्रोग्रामिंग हमारे शास्त्रों में बहुत अच्छे से पहले से समझाया गया है कि माइंड प्रोग्रामिंग कैसे होती है, हमारा माइंड कैसे काम कर रहा है, मन में कितनी वृत्तियां हैं, पंच वृत्तियों की चर्चा, चित्त वृत्ति निरोध कैसे होता है, थॉट कंट्रोल कैसे होता है, इमेजिनेशन को कैसे कंट्रोल करते हैं, ओवर थिंकिंग को कैसे रोकना है, आधी व्याधि की चर्चा, मनोरोग। विश्व के इतिहास में जाएंगे तो मानसिक रोगों को रोग नहीं माना जाता था। बहुत बाद में कुछ मनोवैज्ञानिक हुए जिन्होंने मानसिक रोगों की चर्चा शुरू की। लेकिन अगर आप हमारे शास्त्र पढ़ेंगे तो योग वासिष्ठ में आधी व्याधि की चर्चा, मनोरोग की चर्चा पहले से की गई है। रामचरितमानस में मनोरोग को बहुत बढ़िया से समझाया गया है, मानस रोग में।
गोस्वामी तुलसीदास जी ने उत्तरकांड में मानस रोगों का वर्णन किया है, साइकोलॉजिकल डिजीज का वर्णन किया है। ये सब बातें हमें कौन बताएगा? कि सिर्फ कथा कहानियां ही रटते चलेंगे, कथा कहानियां ही रटते चलेंगे। तो जब तक आप इन सब विषयों को, दार्शनिक विषयों को नहीं जानोगे, लॉजिक क्या है, लॉजिकल सिस्टम क्या है, सबसे पहला साइलोगिज्म किसने दिया था? न्याय दर्शन ने दिया था, न्याय शास्त्र ने दिया था। The first logical system, inductive logic क्या होता है, कंडक्टिव लॉजिक क्या होता है, ये न्याय दर्शन ने सबसे पहले बताया है। ठीक, तो इसलिए हमें पता ही नहीं है अनुमान क्या होता है, इन्फरेंस, व्हाट इज इन्फरेंस, कैसे हम इन्फरेंस को यूज करते हैं, ये हमारे शास्त्रों ने पहले बताया है। इससे पहले कोई जर्मन फिलोसोफर कुछ बताएगा या कोई कुछ बताएगा, बहुत पहले से इन सब बातों को एक्सप्लेन किया गया है, लेकिन कभी आपने उस तरफ देखा ही नहीं। आप तो कथा कहानियों में ही अटके रह गए। छह प्रमाणों की व्यवस्था क्या है, पच्चीस तत्वों की व्यवस्था क्या है, हम तो बस कथा कहानियों में ही अटके रह गए। हमारी समस्या ये है, हमने उस तरफ कभी जानने की कोशिश ही नहीं की। वाद विवाद के सोलह पदार्थ बताए गए हैं न्याय दर्शन में। क्या है वो? समय की गणना, श्रीमद् भागवत महापुराण में समय की गणना, सेकंड का भी एट टाइम डिवीजन कर दिया गया है, आठ गुना डिवाइड कर कर सेकंड को निकाला गया है, समय की गणना की गई है। परमाणुवाद, वैशेषिक का परमाणुवाद, एटॉमिक थ्योरी ऑफ कणाद ऋषि। तो बहुत सारी बातें हैं, सरलता से उसे समझाया जाए तो हम समझ सकते हैं, लेकिन कई लोग मैं देखता हूं जो समझाने वाले कुछ कठिन करके समझा देते हैं। तो हम कब जानेंगे अपने शास्त्रों के मूल स्वरूप को, कब जानेंगे? और जब तक नहीं जानेंगे ये sanatandharma पूरी दुनिया में स्वाभिमान के साथ खड़ा नहीं हो पाएगा। और पूरे विश्व को जहां तक मार्ग दिखाने की बात है, इस sanatandharma में क्षमता है, इसके पास वो ज्ञान है, यहाँ के शास्त्रों में वो ज्ञान है जो पूरे विश्व को मार्गदर्शन दे सकता है। अरविंदो ने, श्री श्री अरविंद ने यही कहा था।
पहले उनको लगता था कि हिंदू धर्म वैसे ही है जैसे कि अब्राहमिज्म है, क्रिश्चियन है या इस्लाम है, वैसे ही यहां पर भी वही सब बातें हैं। लेकिन जब उन्होंने शास्त्रों का अध्ययन किया तो अरविंद को समझ में आ गया। श्री श्री अरविंद एक ऐसा व्यक्तित्व है जिसने, जिन्होंने अपने बचपन इंग्लैंड में बिताया। उन्होंने उन्होंने बाइबल भी पढ़ा, कुरान भी पढ़ा, जितने भी वेस्टर्न रिलीजन थे, जुडाइज्म, इस्लाम, क्रिश्चियनिटी, इन सब पर गहन अध्ययन किया इन्होंने। उन्होंने फिर वैदिक दर्शन का भी अध्ययन किया, योग शास्त्र का अध्ययन किया और कहा कि अगर किसी के पास वर्ल्ड की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की क्षमता है तो वो भारतीय sanatandharma के शास्त्रों में है। उनमें वो सूत्र दिए गए हैं जिससे कि पूरे विश्व को एक सूत्र में बांधा जा सकता है, वसुधैव कुटुंबकम के लक्ष्य को प्राप्त किया जा सकता है। सिर्फ वसुधैव कुटुंबकम का लक्ष्य नहीं दिया है, बल्कि ये फॉर्मूला बताया गया है कि कैसे हम इस लक्ष्य की प्राप्ति कर सकते हैं। तो महर्षि अरविंद ने, श्री श्री अरविंद ने इन सब बातों को हमारे सामने रखा जब उन्होंने उस तरह से अध्ययन किया। नहीं तो हम देख रहे हैं कि बहुत सारे लोग कथा, कथा में अटके हुए हैं और बहुत सारे कथावाचक कथाएं सुनाए जा रहे हैं और कथाओं में जोड़ तोड़ भी खूब बड़े लेवल पे चलता है। कोई कुछ जोड़ रहा है, कोई कुछ जोड़ रहा है, नयापन लाने के लिए कोई कुछ ना कुछ करता रहता है। तो विचार करने की आवश्यकता है। इससे पुराणों का स्वरूप भी बिगड़ रहा है। पुराणों को, को लिखने का उद्देश्य मात्र कथा सुनाना नहीं है। गोस्वामी तुलसीदास जी ने रामचरितमानस लिखी है, राम कथा सुनाने के लिए सिर्फ नहीं लिखी है। राम कथा के माध्यम से कुछ विशेष बातों को समझना जरूरी है जो कि धर्म रक्षा के लिए जरूरी है। गोस्वामी तुलसीदास जी की रामचरितमानस धर्म रक्षा के लिए लिखी गई थी, क्योंकि उस समय धर्म को लेकर बहुत ज्यादा व्यवधान था, बाहरी आक्रमण हो रहे थे और भारत भूमि में अनेकों संप्रदाय बने थे। शैव वैष्णव दोनों आपस में लड़ते रहते थे, झगड़ते रहते थे। वैष्णव मत के लोग विष्णु को सर्वश्रेष्ठ मानते थे, शिव को तामसिक मानते थे। शैव मत के लोग कहते थे अरे विष्णु तो शिव के पुत्र हैं, शिव तो उनके पिता हुए, तो शिव सबसे बड़े हुए। इस बात का झगड़ा लगा रहता था, आपसी मतभेद था, क्योंकि सारा ज्ञान तो कथा कहानियों से लिया जा रहा है और कथा कहानियों को जान लेने को ही ज्ञान समझा जा रहा है।
तो यहाँ पर बहुत भारी समस्या, ज्ञान तो अनुभूति का विषय है, ज्ञान कोई कथा कहानी का विषय नहीं है, ज्ञान अनुभूति का विषय है, अंडरस्टैंडिंग का विषय है ज्ञान, ना कि कथाओं को सुनने का, सुनने से ज्ञान नहीं, एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप होनी चाहिए। तो कोई अंडरस्टैंडिंग तो डेवलप नहीं हो रही है, ऊपर से उलझ और गए हैं कथा कहानियों में। शिव जी ने भांग घोटा था कि नहीं घोटा था, पार्वती जी शिव जी को भांग पिलाती थी कि नहीं, शिव महापुराण में तो कहीं वर्णन नहीं है, लेकिन कथाएं चलती है ना कि पार्वती जी भांग पिलाती थी भगवान शिव को। अनेकों हम अपने मर्जी से और ना जाने अनेकानेक कथावाचक, प्रसिद्ध कथावाचक, वो कोई ना कोई जोड़ तोड़ करके निकलेंगे। बस यहां पर सारी दुविधा है। इसीलिए एक शिक्षा की आवश्यकता है, sanatandharma में शिक्षित होने की आवश्यकता है, युवाओं को जागृत होने की आवश्यकता है और मूल शास्त्रों को समझने की आवश्यकता है। नहीं तो जो तुलसीदास जी लिख रहे हैं कि कलिमल ग्रसे धर्म सब लुप्त भय सदग्रंथ, तम भी निजमति कल्प करी प्रकट की न बहुपंथ। तो बहुत सारे पंथ पैदा हो रहे हैं, बहुत सारी बातें उत्पन्न हो रही हैं, बहुत सारे व्यवधान हैं। कोई संस्था कह रही है कि शिव तामसी हैं, कोई संस्था कह रही है अरे विष्णु तो शिव के पुत्र हैं, कोई कुछ कह रहा है, एक संस्था, कुछ लोग बोलेंगे अरे नहीं नहीं देवी साक्षात ब्रह्म है, मैं तो देवी की पूजा करता हूं, देवी माता को प्रणाम करता हूं, वो तो साक्षात वही ब्रह्म है, उसकी मूर्ति ही ब्रह्म है। भटकाव खत्म होना चाहिए, ये भटकाव खत्म होना चाहिए। और हमारे जो संज्ञान सूक्त, दसम मंडल ऋग्वेद, ऋग्वेद के दसम मंडल संज्ञान सूक्त में एक मंत्र आता है, संग छद्वम संवदध्वम संवो मनानसी जानताम देवा भागम यथा पूर्वे संजनाना उपासते। समानो मंत्र समिति समानी समानम मनः सचित्तमेषाम समानम मंत्र भवि मंत्र एव समानेन वो हविषा जुहोमि। संग छद्वम संवदध्वम, हम संग मिलकर चले, संग हम बोले, देवता जैसे अपना भाग ग्रहण करते हैं, बिना विवाद किए, बिना एक दूसरे से लड़े झगड़े, वैसे हम संतोषपूर्वक अपना भाग ग्रहण करें। समानो मंत्र समिति समानी, हमारी मंत्रणा समान हो, हमारी समिति भी समान हो, हमारी अवधारणाएं समान हो, कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो, तब समानता आएगी। हमारी देव पूजा गलत नहीं है, लेकिन पूजा करने का उद्देश्य क्या है और पूजा क्या चीज है समझ में आए, यज्ञ क्या है पता चले, ध्यान क्या है पता चले, योग क्या है पता चले। ये किसने कह दिया कि ध्यान करोगे तो पूजा मत करो, पूजा करोगे तो ध्यान मत करो? <coughs> नाम जप क्या है?
तो यह सब हमें जब तक क्लियर नहीं होगा तब तक समस्याएं बनी रहेंगी, अनेकों मति बनी रहेगी। लेकिन हमारे वेद कहते हैं कि नहीं, हमें संगठित होना है, हमारी मंत्रणा समान होनी चाहिए। समानो व हृदयानी, हमारा हृदय समान हो, हमारी मंत्रणा समान हो, हमारा चिंतन समान हो, हमारी समझ समान हो, हमारी अवधारणाएं समान हो। लेकिन सबकी यहां अलग अलग अवधारणा है और कुछ की अवधारणा तो जबरदस्ती वाली है, नहीं हम तो ये मानते हैं और यही मानेंगे। ठीक है, कुछ दुश्मन थे हमारे, लॉर्ड मेकाले को गाली हम देते रहे, तो क्या लॉर्ड मेकाले को गाली ही देते रहेंगे कि कुछ समाधान भी निकालेंगे? लॉर्ड मेकाले ने ऐसा ऐसा कर दिया, ठीक है, पता चल गया ना ऐसा ऐसा किया था, अब आगे बढ़ो। मैं पंद्रह सालों से देख रहा हूं कि एक ही तरह का वीडियो लोग फॉरवर्ड किए जा रहे हैं, एक ही तरह का वीडियो। लॉर्ड मेकाले ने ये कर दिया, हिंदुओं के साथ ये हो गया, उसके साथ ये हो गया, तो ऐसे धोखा दिया अंग्रेजों ने, ऐसे धोखा दिया मुसलमानों ने। ठीक है, चलो भाई पता चल गया, अब आगे तो बढ़ो। आगे तुमने कर क्या लिया? अगर आपको पता चल गया कि लॉर्ड मेकाले ने हमारी शिक्षा व्यवस्था खराब कर दी, तो शिक्षा व्यवस्था सही करने का आपने कौन सा काम कर लिया? या जो नेताजी चिल्ला चिल्ला के बता रहे हैं उन्होंने कौन सा काम कर लिया? क्या हम यही फॉरवर्ड करते रहेंगे? ठीक है, पता होना चाहिए, इसमें कोई संशय नहीं है, लेकिन पता चलने तक ही और पता जो चला उसकी चर्चा करने तक ही हम सीमित हो गए हैं। हमें पता चल गया कि लॉर्ड मेकाले ने हमारी शिक्षा व्यवस्था को ऐसे नुकसान पहुंचाया, बख्तियार खिलजी ने नालंदा को जला दिया, नालंदा विश्वविद्यालय की नौ मंजिला लाइब्रेरी को उसने जला दिया, इतना नुकसान कर दिया। अरे भाई कर दिया, अब ये सोचो कि आप सुधार कैसे करोगे, इस पर काम क्यों नहीं कर रहे, इस पर विचार क्यों नहीं कर रहे, या सिर्फ गालियां देते हुए ही अपनी जिंदगी बिताओगे, नेगेटिविटी फैलाते हुए? पता चल गया ना कि लॉर्ड मेकाले ने क्या किया, अब उसको लॉर्ड भी तो बोलना बंद कर दो कम से कम। तो मैकाले ने क्या किया, जो कर गया कर गया, अब हमें संभालना है तो हमें उस दिशा में आगे बढ़ना पड़ेगा, उसकी योजना हमें बनानी पड़ेगी, उसकी व्यवस्था हमें उत्पन्न करनी पड़ेगी, बनानी पड़ेगी और आगे बढ़ना पड़ेगा। नहीं किया तो ये सब किस लिए? वोट बैंक के लिए। नेताजी का भाषण तो वोट बैंक के लिए है।
तो इसलिए हमें गंभीरता से विचार कर कर, अगर हम, हमने बस जान लिया कि ऐसा हो गया वैसा हो गया और कुछ समाधान कर ही नहीं रहे, अरे उसने आग लगा दिया, उसने आग लगा दिया, अरे आग किसने लगा दिया, आग कैसे लग गया, पानी लाओ, आग बुझाओ, फिर बाद में बात करना। लेकिन हम बस आग लगने की चर्चा कर रहे हैं, आग बुझाने की चर्चा हम कर ही नहीं रहे। पता चल गया ना कि कैसे लगा, बुझाओ आग, लगो थोड़ा थोड़ा पानी सब लेकर लगो, क्यों नहीं बुझेगा। तो जो वेदों में मंत्र लिखा गया है, समान मंत्र समिति समानी समानम मन सह चित्त में शाम, हमारा मन समान हो, हमारी चित्त समान हो, हमारी अवधारणाएं समान हो, हमारा मंत्रणा समान हो, समिति समान हो। तो कोई कुछ भी ब्रह्म ज्ञान बना दे रहा है, कोई कोई लोग ब्रह्म ज्ञान दे रहे हैं, अजीबो गरीब ब्रह्म ज्ञान, ब्रह्म के कॉन्सेप्ट से कुछ लेना देना ही नहीं है उनके ब्रह्म ज्ञान का। तो चलिए, तो इस तरह की बहुत सारी विषय सामने आ जाते हैं, तो हमें विवेक से विचार करना चाहिए और विचार कर कर हमें चलना चाहिए। तो बहुत बहुत स्वागत है, अभिनंदन है आप सभी का। DHYAN YOG का COURSE करना चाहते हैं, बीस, बीस तारीख से शुरू हो जाएगा। प्राकृतिक चिकित्सा और दर्शन का COURSE, दर्शन का COURSE जरूर करिए, दर्शन का COURSE जरूर करिए। कॉन्सेप्ट दिया गया है वेस्टर्न फिलॉसफी के साथ कंपेयर करते हुए जो भारतीय दर्शन है उसको बहुत अच्छे से समझाने का, ताकि आपको पूरी दुनिया का पता चले कि दुनिया में दार्शनिक विचारों का विकास कैसे हुआ, कौन-कौन से दार्शनिक परिवर्तन आए विश्व में, फिलोसॉफिकल चेंजेस आए हिस्ट्री के अंदर कैसे आए, उन सब की जानकारी इस COURSE में आपको मिल जाती है। इस COURSE में, दर्शन नामक COURSE में, ये भी बीस, बीस दिसंबर से यह भी शुरू होगा। तो जरूर हम विचार करें और विचार करके हम इसको प्राप्त करने का प्रयास करें, लाभ उठाने का प्रयास करें। चलो, संतोष कुमार जी, नवजोत नाथ जी, सतीश मास्टर जी, नरेंद्र माकोड़े जी, शिवराम किशन जी, रतन सिंह जी, सविता नायक जी, शंकर प्रसाद जी, विनोद के Sood, I care eyes, Manoj Sai, Govind Prasad Neema, I care eyes, Kishore Vaidya ji, J J Jaiswal, Vinod Kumar Sharma, Shweta Rai Sinha ji, Ghanshyam Sarode, Ramvilas ji, Aman Kakkar, Kanhai Kumar, A K Tyagi, Shikhar Sharma, Jitendra Sahu, Dayanand ji, Gyan Anand ji, Om Tatsat ji, Poonam Singla ji, Sagar Badgujar ji.
ठीक है, किसने रिसर्च किया कि आत्मा वहां 21 ग्राम होता है? जी नहीं, आत्मा को तोला नहीं जा सकता। हाँ, जो सूक्ष्म शरीर है, आप ये कह दो कि सूक्ष्म शरीर 21 ग्राम का होता है तो इस पर माना जा सकता है, लेकिन आत्मा तौल के परे है। ठीक, राम विलास, क्योंकि तो सर्वव्यापी तत्व है तो क्या तौलोगे उसे, ना वो कम होता है ना ज्यादा होता है। रामविलास जी, खिम सुनार जी, सोनी पंडित जी, पोष प्रकाश शर्मा जी, सौरभ मेहरा जी, जलाराम रायका जी, शंकर प्रसाद जी, दीपक शर्मा, मोहित महाजन, पुष्पा शर्मा जी, विष्णु चंद्र मौर्य, योगेश माटे, सृजनी महंता जी। गुरु जी क्या ये सही है कि मौत के समय इंसान जिसके बारे में सोचते हैं वही बन जाते हैं? ऐसा नहीं है, जैसी भावना करते हैं उस दिशा में जाते हैं। ये निर्भर करता है कि उसकी इच्छाएं कामनाएं कैसी हैं। जैसे जिस शरीर से कामनाएं पूर्ण होंगी उस दिशा में चला जाएगा। कमलेश खैरनर जी, भूत शुद्धि क्या है, ये एक अलग विषय है। राकेश्वर वर्मा, भूतों की शुद्धि की जाती है जिसमें पंचतत्वों की। शिव शक्ति, राकेश्वर वर्मा जी, सत्यनारायण कथा सुनने से कुछ भावना नहीं बनती, क्या है यह? एक यज्ञ किया जाता है, एक हवन किया जाता है, उसके उसमें कथा का वर्णन होता है। कथा का महात्म्य ही कथा है। मनोज साई जी कबीर के फॉलोअर कहते हैं कबीर का शरीर पारदर्शी था, मतलब मिस्टर इंडिया। कबीर प्रकट हुए थे, जन्म नहीं लिए थे। वेदांत को इन विषयों से मतलब ही नहीं है। वेदांत के अनुसार क्या सच है क्या नहीं, शरीर शरीर है। आदि गुरु शंकराचार्य ने विवेक चूड़ामणि में स्थूल शरीर, सूक्ष्म शरीर, कारण शरीर का वर्णन किया है। तो स्थूल शरीर हाड़, मांस, मज्जा, रक्त, इन सब चीजों से बना हुआ है। तो वैसे ही बना हुआ है, चाहे कबीर का हो, चाहे शंकराचार्य का हो, चाहे कृष्ण का हो, चाहे बुद्ध का हो, चाहे महावीर का हो, किसी का भी हो। ठीक है, बस यहां पर भी कथा कहानी शुरू हो गई। अब कबीर पंथी भी कथा कहानी सुना रहे हैं। ज्ञान की बातें ना सुनाकर कबीर साहिब ने जो दार्शनिक बातें की हैं, जो अद्वैत सिद्धांत की बातें की हैं कबीर साहिब ने, वो मत सुनाओ, यही सुनाओ कबीर के शरीर पारदर्शी था तो कबीर फूल बन गए थे, तो कबीर ये हो गए थे, बस यही है, चमत्कारी बातें कुछ कर दो। ठीक है, अज्ञानता और निरक्षरता भरी पड़ी है, अपढ़ लोग हैं, अनपढ़ लोग हैं, शास्त्रों में अनपढ़ हैं पूरी तरह से।
तो वेदांत के अनुसार वेदांत को क्या लेना देना, कबीर का शरीर पारदर्शी था, पहले मिस्टर इंडिया वही रहे होंगे फिर। तो इसीलिए इस तरह की बातें ही कबीर का अपमान है। मैं कहता हूं ये कबीर का अपमान है। अगर ऐसा कोई कहता है कि कबीर का शरीर पारदर्शी था, कबीर ये हो गए थे, कबीर फूल बन गए थे, तो कबीर वो हो गया था, अरे ये सब बातें छोड़ो। कबीर साहिब ने जो सिद्धांत समझाए हैं, कबीर साहिब ने जो जीवन के सूत्र दिए हैं, कबीर साहिब ने जो अद्वैत सिद्धांत को समझाने का प्रयास किया है, जो नीतियां दी हैं, जो एथिक्स दिए हैं, उनकी चर्चा कीजिए। ये सब कबीर का अपमान है। मैं तो कहता हूं ऐसी बातें करना कबीर साहिब का अपमान करने के बराबर है। ठीक है, तो इस तरह की बातें ही मत कीजिए। और वेदांत का तो कोई दूर दूर तक संबंध नहीं इन सब बातों से। सृजनी महंता जी धन्यवाद। चलिए बस बदल जाइए, बदल लीजिए। कबीर पारदर्शी हो गए थे तो हनुमान जी ने ये कर दिया था, तो हनुमान जी ने वो कर दिया था, तो कृष्ण जी तो यहां पर ऐसे गए थे। ठीक है, घूमिए, मैं घूमेंगे अलग अलग जगहों पर अलग अलग कहानियां मिलेंगी। तो कहानियां, पुराणों की कथा गलत उद्देश्य से नहीं लिखी गई है, लेकिन हम उसका दुरुपयोग कर रहे हैं, कथावाचक का ही दुरुपयोग कर रहे हैं उसका, और गलत ढंग से प्रस्तुत कर रहे हैं। पुराणों में बहुत सारी बातें बताई गई हैं, सिर्फ कहानी नहीं सुनाई गई है, बहुत सारी बातें बताई गई हैं, लेकिन हम उन बातों को ना समझकर बस कथा कथाओं का वाचन किए जा रहे हैं और एक औपचारिकता निभाए जा रहे हैं। साथ में ज्ञान भी बंटना चाहिए, और जो औपचारिकता कर रहे हैं उनको प्रसिद्धि मिलती है, जो ज्ञान बांटता है उसे प्रसिद्धि भी ना मिलती, उसको कोई फाइ उसको कोई स्पॉन्सर भी नहीं करे। इसलिए गोस्वामी जी ने कहा कि पंडित सोई जो गाल बजावा, जो जितना ज्यादा गाल बजा दे और तरह तरह का बजा दे, बस हो गया जी। तो इसलिए विचार विचारणीय है, हमें चिंतित होना चाहिए अपने धर्म की स्थिति को लेकर, sanatandharma को लेकर हमें सुधार कार्यक्रम चलाने चाहिए। आप मिलो जुड़ो, मुझसे जितना संभव है मैं कर रहा हूं, लेकिन कोई ना कोई सुधार कार्यक्रम तो चलाना चाहिए ना। लोगों के अंदर मूल शास्त्रों के प्रति जिज्ञासा बढ़े, वो उसको जानने समझने का प्रयास करें। चलिए, इसीलिए मैंने छोटा सा फिलॉसफी दर्शन का कोर्स, sanatandharma दर्शन को समझने के लिए ही कोर्स डिजाइन है। आप जरूर ज्वाइन कीजिए और इससे लाभान्वित होइए, बहुत सारी बातें समझ में आएंगी। नहीं तो और भी ऐसे कोर्सेस बनाने की आपको भविष्य में मिलेंगी, जिससे कि हमें सही कुछ एजुकेशन, शिक्षा हमें मिल सके। चलिए, तो इसी के साथ विराम देते हैं, कल फिर मिलते हैं 9 पीएम लाइव चर्चा में। बहुत बहुत आभार आप सभी का।